हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग बहुत बेसिक चीज़ nomenclature पढ़ेंगे। और किसकी nomenclature यानी किसकी नेमिंग की बात हो रही है, तो यहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रिक locomotive की नेमिंग की बात करें। loco हमारा nomenclature का मतलब नेमिंग होता है, तो नेमिंग हम लोग locomotive के नेमिंग की बात कर रहे हैं, यानी locomotive का नेमिंग किस तरह से किया जाएगा, या इसी को आप कह सकते हैं classification of locomotive on the basis of nomenclature, यानी नेमिंग के आधार पर, nomenclature के आधार पर हम लोग locomotive को किस तरह से क्लासीफाई करेंगे, बांटेंगे, या उसका हम लोग नेमिंग किस तरह से करेंगे। आइए बहुत ईजिली वे में हम लोग सीखेंगे, वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको समझ में आएगा कि हम लोग locomotive का नेमिंग किस तरह से करते हैं। तो हमने फर्स्ट पॉइंट लिखा है, on Indian railway locomotive are classify according to type of gauge, यानी यहाँ पर बात हो रही है locomotive को किस तरह से कैटेगराइज किया गया है, बांटा गया है, या आप कह सकते हैं कि उनका nomenclature नेमिंग किस तरह से किया गया है। तो किस तरह से बांटा गया है, according to the type of gauge, यानी उसके गेज के आधार पर बांटा गया है, पहला बात। और गेज किसको कहते हैं, गेज कहा जाता है हमारा locomotive के अंदर जिस ट्रैक या जिस पटरी के ऊपर चलता है, उन दो पटरी के बीच के डिफरेंस को, दो जो ट्रैक है इन दोनों ट्रैक के बीच की जो दूरी होगी, इसी दूरी को, डिफरेंस को हम लोग क्या कहते हैं, गेज कहते हैं। तो पहला जो nomenclature किया जाएगा वो गेज के आधार पर किया जाएगा, यानी हमारा दो पटरी के बीच की दूरी कितनी है, type of gauge of railway. और दूसरा क्या है, द टाइप ऑफ सप्लाई, यानी दूसरा जो हमारा नेमिंग होगा वो किस आधार पर होगा, टाइप ऑफ सप्लाई पर होगा, यानी उस locomotive को हम लोग किस तरह की सप्लाई दे रहे हैं, एसी सप्लाई दे रहे हैं या डीसी सप्लाई दे रहे हैं, या हमारे पास बैटरी के माध्यम से चल रहा है या डीजल के माध्यम से चल रहा है। तो टाइप ऑफ सप्लाई क्या है locomotive के लिए, उस आधार पर उसका नेमिंग किया जाएगा, nomenclature किया जाएगा। तीसरा हम लोग किस आधार पर करें, टाइप ऑफ सर्विस हैंडल, यानी किस तरह के सर्विस के लिए हम उस locomotive को यूज़ कर रहे हैं। सर्विस क्या हो सकता है, सर्विस आपका यानी गुड्स कैरी के लिए, यानी सामान के लिए, मालगाड़ी के लिए आप उसका उपयोग कर रहे हैं, या पैसेंजर को ढोने के लिए यूज़ कर रहे हैं, या किसी और पर्पस के लिए, शंटिंग के लिए आप लोग यूज़ कर रहे हैं। तो हमारा अलग अलग पर्पस के लिए यूज़ किया जा सकता है। तो टाइप ऑफ सर्विस, किस प्रकार के सर्विस के लिए locomotive का उपयोग किया जा रहा है, उस आधार पर हम उस locomotive का नाम देंगे। तो बेसिकली अगर nomenclature of locomotive की बात करें तो locomotive के नेम के लिए हम लोग को तीन चीज़ की बात करना होगा, तीन चीज़ देखना होगा। सबसे पहला हम लोग को देखना होगा कि गेज किस पर है, वो किस किस गेज पर चल रहा है। दूसरा देखना होगा कि उस locomotive की सप्लाई क्या है, एसी हम लोग सप्लाई से चलाएंगे या डीसी। और तीसरा देखना होगा कि हमारे पास किस प्रकार का सर्विस को हैंडल वो करने वाला है, गुड्स के लिए हम लोग बना रहे हैं या पैसेंजर ढोने के लिए या दोनों के लिए हम लोग बना रहे हैं। तो किस टाइप के सर्विस के लिए यूज़ करेंगे उसके आधार पर उसकी नेमिंग होगी। अब आगे समझिए, वन बाय वन बहुत आसानी से समझ में आएगा। Nomenclature of locomotive is designated by three letters, यानी इसके अंदर तीन लेटर का उपयोग किया जाएगा NOMENCLAture के लिए। वो लेटर क्या है हम लोग नीचे देखेंगे वन बाय वन करके क्या क्या नंबर यूज़ कर रहे हैं, हम लोग आगे बात करेंगे। तो यानी LOCOMOTIVE का जो NOMENCLAture है, नेम देंगे हम लोग, उस नेमिंग के अंदर केवल तीन लेटर का उपयोग करेंगे। फर्स्ट लेटर क्या नोट कर रहा है, एक एक करके समझिए। फर्स्ट लेटर इंडिकेट गेज, यानी पहला जो लेटर होगा LOCOMOTIVE का नेमिंग के अंदर, NOMENCLAture के अंदर, वो गेज को रिप्रेजेंट करेगा। और गेज किसको कहा जा रहा है, वो LOCOMOTIVE जिस पटरी पर चल रहा है उन दोनों ट्रैक के बीच का डिफरेंस कितना है, पटरी के बीच की दूरी कितना है। तो ये हमारा पहला जो वर्ड होगा वो इंडिकेट करेगा गेज को। तो गेज भी अलग-अलग हो सकता है, या आपका ब्रॉड गेज हो सकता है, नैरो गेज हो सकता है, मीटर गेज हो सकता है। तो उस आधार पर पहला नेमिंग किया जाएगा। तो अगर हमारा ब्रॉड गेज है जिस, तो W से इसको हम डिनोट करेंगे। W is use for broad gauge, W broad gauge के लिए यूज़ किया जाता है। इसी ब्रॉड को गेज को आप वाइड गेज भी कह सकते हैं। वाइड का मतलब चौड़ा, सबसे ज़्यादा अधिक इसकी दूरी होती है ट्रैक की, दो पटरी के बीच की दूरी होती है। तो W हमारा ब्रॉड गेज के लिए यूज़ किया जाता है। और Y जो लेटर है वो हमारा मीटर गेज को रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है, यानी मीटर गेज है तो हम उसको Y से सूचित करेंगे, Y से दर्शाएंगे। अब नैरो गेज में दो टाइप है, या तो हमारा Z से नोट कर सकते हैं या N से नैरो गेज को हम रिप्रेजेंट करेंगे। Z से हमारा नैरो गेज हो सकता है और N से भी नैरो गेज हो सकता है, जिसको हम N नैरोअर कह रहे हैं। नैरोअर का मतलब अब नैरो से भी छोटा ये गेज है, तो हमारा Z भी हो सकता है और N भी हो सकता है। यहाँ पर हमने, यहाँ पर हमने लिख दिया है कितना कितना फीट का हम लोग डिफरेंस ले रहे हैं। अगर ब्रॉड गेज की बात किया जा रहा है W की, या वाइड गेज भी आप इसको कह सकते हैं, तो इन दो पटरी के बीच में, दो ट्रैक के बीच का डिफरेंस कितना होगा, पाँच फीट छः इंच होगा। यदि हमारा मीटर गेज की बात करें तो मीटर में एक मीटर भी आप बोल सकते हैं, या फीट में बात करें तो तीन फीट तीन इंच लगभग ये हमारा दो पटरी के बीच की दूरी होगी, तीन फीट तीन इंच होगा। और दूसरा नैरो गेज जिसको जेड से सूचित किया जा रहा है, ये हमारा टू फीट छः इंच होगा। दो ट्रैक के बीच की दूरी हमारी दो फीट छः इंच होगी। और हमारा नैरो से भी छोटा है तो उसको एन से डिनोट करेंगे हम, इसकी दूरी हमारा सिर्फ ट्रैक की दो फीट होगी। तो ये हमारा ब्रॉड गेज भी हो सकता है, यह हमारा मीटर गेज भी हो सकता है, या हमारा नैरो गेज भी या नैरोअर गेज भी हो सकता है। तो जो भी होगा उस जिसके लिए LOCOMOTIVE बना हुआ है, जिस पर ट्रैक पर पटरी पर चलने के लिए उसका गेज कितना है, उस गेज के आधार पर हम उसका पहला लेटर से उसका नेम करेंगे, NOMENCLAture में फर्स्ट लेटर उसका यूज़ करेंगे। दूसरा जो लेटर होगा, सेकंड लेटर हम लोग किसके लिए यूज़ कर रहे हैं, तो second letter stand for the type of supply, यानी किस सप्लाई से वो LOCOMOTIVE चल रहा है। एसी से चल सकता है, डीसी से चल सकता है, दोनों से चल सकता है, बैटरी से भी चल सकता है। तो यदि हमारा एसी से चल रहा है तो हम इसको ए से डिनोट करेंगे, ए फॉर एसी।
यानी LOCOMOTIVE एसी सप्लाई पर अगर चलेगा तो उसको ए से डिनोट किया जाएगा। दूसरा सी फॉर डीसी, यानी यदि LOCOMOTIVE डीसी सप्लाई पर चलने वाला है तो हम इसको किससे सूचित करेंगे, सी से सूचित करेंगे। और यदि हमारा LOCOMOTIVE डीजल से चलने वाला है तो उसको हम डी से डिनोट करेंगे। और सी ए से डिनोट कब किया जाएगा, यदि हमारा एसी और डीसी दोनों पर LOCOMOTIVE चलेगा, यानी इसको एसी सप्लाई दीजिएगा तो भी काम करेगा, डीसी सप्लाई दीजिएगा तो भी रन करेगा, काम करेगा। हमारा इसके अलावा बी से डिनोट करेंगे LOCOMOTIVE को, यदि हमारा LOCOMOTIVE बैटरी से चलने वाला है तो टाइप ऑफ सप्लाई जिस तरह का रहेगा उसी आधार पर हम दूसरा लेटर इसको दर्शाएंगे LOCOMOTIVE के NOMENCLATURE के अंदर। एसी, ए सी हम लोग ए से डिनोट करेंगे, डीसी के लिए सी डिनोट करेंगे, डीजल LOCOMOTIVE है तो डी से डिनोट करेंगे, एसी और डीसी दोनों से चल सकता है तो सी ए से, बैटरी से चलने वाला है तो बी से डिनोट करेंगे। तीसरा लेटर जो है वो क्या डिनोट करता है, third letter indicate class of service, यानी किस प्रकार के सर्विस, सर्विस के लिए उपयोग किया जा रहा है उस LOCOMOTIVE को। वो LOCOMOTIVE हमारा पैसेंजर को लेके जाने वाला है या गुड्स सामान को ढोने वाला है या शंटिंग पर्पस के लिए केवल यूज़ किया जाने लग रहा है, उस आधार पर हम उस LOCOMOTIVE के जो NOMENCLATURE है उसमें हम लोग तीसरा लेटर उपयोग करेंगे जिस प्रकार का सर्विस होगा। तो यदि हमारे पास पैसेंजर के लिए उसको यूज़ करेंगे, यानी जो LOCOMOTIVE बना है वो पैसेंजर को ढोने के लिए बना है, पैसेंजर उसको, पैसेंजर बॉगी को कैरी करेगा तो उसको हम पी से डिनोट करेंगे, पी फॉर पैसेंजर। और यदि हमारा गुड्स को ढोने वाला, मालगाड़ी जिसको हम लोग बोलते हैं, तो उस, अ, को हम लोग LOCOMOTIVE को जी से डिनोट करेंगे। और एम से किसको डिनोट करेंगे, फॉर मिक्स, यानी ये जो हमारा LOCOMOTIVE होगा ये हमारा गुड्स को भी कैरी कर सकता है या पैसेंजर को भी कैरी करेगा, दोनों के लिए ये LOCOMOTIVE काम करेगा। तो ऐसे LOCOMOTIVE को हम लोग एम से डिनोट करेंगे जो हमारा पैसेंजर और गुड्स दोनों के लिए काम करेगा, यानी मिक्स टाइप LOCOMOTIVE है ये। एस किसको डिनोट करेंगे, फॉर शंटिंग पर्पस। शंटिंग किसको कहते हैं, यानी सामान एक जगह से दूसरी जगह चला गया तो उस रेलवे स्टेशन पर अगर हमको सामान को रखना है या किसी भारी सामान को उतारना है तो उसके लिए हमारा एक स्पेशल LOCOMOTIVE यूज़ होता है जिसको हम शंटिंग LOCOMOTIVE कहते हैं। तो उस LOCOMOTIVE को एस से डिनोट करेंगे जो केवल लोडिंग अनलोडिंग इस प्रकार के काम करने के लिए यूज़ किया जाता है, तो ये हमारा एस से इसको डिनोट किया जाएगा। इसके अलावा ई एम यू, ये स्पेशल टाइप का LOCOMOTIVE है, आ, इसको हम लोग इलेक्ट्रिकल मल्टीपल यूनिट कहते हैं, यानी हमारा जगह जगह पर लंबी ट्रेन है दस बॉगी को, तो बीच बीच में कहीं कहीं पर हमारा यूनिट यूज़ किया जाता है, यानी उसमें पेंटोग्राफ लगा होगा, ट्रांसफार्मर लगा होगा, तो मल्टीपल यूनिट होता है। तो इस तरह का इलेक्ट्रिकल मल्टीपल यूनिट जो हमारे ई एम यू ट्रेन होता है तो इसको हम लोग यू से डिनोट करेंगे। तो अलग-अलग जो तीसरा लेटर है ये हमारा जी से डिनोट किया जाएगा। यदि गुड्स के लिए एम यूज़ करेंगे हम लोग मिक्स टाइप, यानी गुड पैसेंजर दोनों के लिए, पैसेंजर के लिए है तो पी से डिनोट करेंगे, ई एम यू ट्रेन है तो उसके लिए हमारा यू से डिनोट किया जाएगा, और शंटिंग पर्पस वाला LOCOMOTIVE है तो एस से डिनोट करेंगे।
अब समझिए इसका उपयोग किस किस तरह से हम लोग करते हैं, किस तरह से LOCOMOTIVE का NOMENCLATURE डिनोट करते हैं। उससे एक पॉइंट और है, यहाँ पर हमने लिखा है फोर्थ जो हमारा है वो लेटर नहीं बल्कि नंबर है। फोर्थ लेटर इसे नंबर, चौथा नंबर होगा वन टू थ्री इस तरह से। वो लेटर क्या डिनोट करेगा, which indicate the individual design in the class, यानी ये LOCOMOTIVE के अंदर डिज़ाइन का जो हमारा इंडिविजुअल डिज़ाइन है, यानी फर्स्ट डिज़ाइन हो गया, फिर उसके बाद थोड़े दिन के बाद, थोड़े सालों के बाद सेकंड डिज़ाइन आ गया, उसका सेकंड मॉडल आ गया, या उसके बाद फिर नेक्स्ट वर्जन आ गया, तो वो वर्जन को या उसके डिज़ाइन को डिनोट करता है ये लेटर। फर्स्ट वर्जन को हम लोग वन से नोट करेंगे, सेकंड को सेकंड दो से, और इसी तरह नंबर ऑफ जितना उसका वर्जन आएगा, डिज़ाइन आएगा, जनरेशन आएगा, उसी आधार पर हम one two three four five six seven इस तरह से नंबर डिनोट करेंगे। तो अब देखिए हमने एक LOCOMOTIVE का नाम यहाँ पर लिखा है, आप लोग लोकेटिव LOCOMOTIVE इमेज भी देख सकते हैं, इसका स्टार्टिंग में हमने लगाया। और इस LOCOMOTIVE का नाम क्या है, वैप है। तो वैप अगर किसी LOCOMOTIVE का नाम दिया हुआ है WAP7, तो ये क्या मतलब हुआ इसका, ये LOCOMOTIVE के अंदर क्या-क्या हमारे पास विशेषता है। तो सबसे पहली बात तो इस LOCOMOTIVE का अगर WAP7 नाम है तो ये हमारा किस गेज पर चल रहा होगा, ये हमारा ब्रॉड गेज पर चलने वाला LOCOMOTIVE है, क्योंकि ये डब्लू हमारा क्या डिनोट करता है, ये हमारा ब्रॉड गेज डिनोट करता है। तो ये जो LOCOMOTIVE WAP7 है ये ब्रॉड गेज पर रन करने वाला है। दूसरा ये LOCOMOTIVE के अंदर क्या खासियत है, ये LOCOMOTIVE हमारा एसी सप्लाई से चलने वाला है, क्योंकि ए हमारा क्या डिनोट करता है, एसी सप्लाई को डिनोट करता है। तीसरा यहाँ पर क्या आ, हम लोग को इंडिकेट कर रहा है पी, और पी हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं, पैसेंजर LOCOMOTIVE के लिए। यानी वैप जो हमारे पास LOCOMOTIVE है ये ब्रॉड गेज पर चलेगा, एसी सप्लाई से चलेगा और पैसेंजर को कैरी करने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। और ये सेवन क्या डिनोट कर रहा है, ये सेवन इसका वर्जन डिनोट कर रहा है कि ये सातवां डिज़ाइन है अपने वैप के अंदर, यानी हमारा ब्रॉड गेज पर एसी से चलने वाला पैसेंजर जो LOCOMOTIVE था उसमें सातवां LOCOMOTIVE ये है। इसके अलावा उससे पहले छः डिज़ाइन और आ चुका होगा, ये सातवां डिज़ाइन है वैप का। तो इस तरह से आप WAP7 भी हो सकता है, WAP6 भी हो सकता है, अलग अलग डिज़ाइन से आप डिनोट कर सकते हैं। और नाम देख सकते हैं यहाँ पर हमने लिख रखा है एसी LOCOMOTIVE के लिए अलग अलग नाम। ये हमारा वैम, ये हमारे पास वैम का मतलब क्या हुआ, ये ब्रॉड गेज हमारे पास एसी से चलने वाला, और एम क्या डिनोट करता है, मिक्स टाइप को डिनोट करता है। मिक्स का मतलब ये पैसेंजर के लिए भी यूज़ होगा और गुड्स के लिए भी यूज़ होगा। और यहाँ पर वन हमने लिखा है, यानी वैम के अंदर ये पहला हमारा डिज़ाइन था, फर्स्ट डिज़ाइन। और यही हमारा फिर वैम का सेकंड डिज़ाइन हमारा क्या कहलाएगा, WAM2 कहलाएगा। ये भी हमारा ब्रॉड गेज एसी से चलने वाला और मिक्स टाइप सर्विस देने वाला, और ये हमारा सेकंड डिज़ाइन हो गया। इसी तरह ये तीसरा डिज़ाइन वैम का हो गया। और हमारे पास नेक्स्ट टाइप क्या आ गया है, वैग, डब्ल्यू ए जी, डब्ल्यू हमारा क्या नोट कर रहा है, ब्रॉड गेज नोट कर रहा है, ए से ए सी नोट कर रहा है और जी से हमारा गुड्स ट्रेन, यानी ये हमारा मालगाड़ी को, मालगाड़ी से चलने वाला LOCOMOTIVE है, मालगाड़ी हम इससे यूज़ करेंगे। तो हमारा इसमें वैग के अंदर ये पहला हमारे पास फर्स्ट डिज़ाइन, इसी तरह सेकंड डिज़ाइन और ये हमारा थर्ड डिज़ाइन। तो ये सारा एसी LOCOMOTIVE है, सब के अंदर ए एट दिखाया गया है, यानी ये सारा एसी LOCOMOTIVE है। इसी तरह एसी ई एम यू भी हो सकता है। ए ई एम यू के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, यू यूज़ करते हैं। तो ये ब्रॉड गेज पर चलेगा, एसी सप्लाई, सप्लाई से चलेगा और ये ई एम यू हमारा LOCOMOTIVE के अंदर उपयोग होगा। ये ई एम यू हमारा LOCOMOTIVE है। और ये फर्स्ट वर्जन, इसके अलावा ये सेकंड वर्जन और ये हमारा थर्ड वर्जन और ये फोर्थ वर्जन दिखा है। इसके अलावा एक अलग टाइप हमने दिखाया है डब्ल्यू डी पी, ये क्या डिनोट कर रहा है, ये ब्रॉड गेज नोट कर रहा है। और डी से क्या डिनोट करते हैं हम लोग, डी से कौन सा सप्लाई यूज़ किया जाता है, तो डी से हम लोग डिनोट करते हैं डीजल को। तो ये हमारा डीजल से चलने वाला है और किस प्रकार के सर्विस के लिए उपयोग हो रहा है, तो पैसेंजर सर्विस के लिए उपयोग हो रहा है। तो यदि हमारा ब्रॉड गेज पर चले और हमारा डीजल से चले और पैसेंजर के लिए उपयोग हो, तो ऐसे LOCOMOTIVE को हम लोग W P, W D P से डिनोट करेंगे। और इसी के अंदर अगर हमारा फर्स्ट वर्जन सेकंड वर्जन है तो हमारा वन टू थ्री इस तरह से डिनोट करेंगे। तो आई होप आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा किस तरह से हम लोग LOCOMOTIVE का NOMENCLATURE करते हैं, उसका नेमिंग किस तरह से किया जाता है। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको subscribe कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए। Thank you.